मोबाइल का चार्जर बदलने को लेकर हुए विवात में एक व्यक्ति ने मोबाइल शोप के दुकानदार की बुरी तने से पिटाई कर दी। दुकानदार अपनी सुरक्षा के लिए पुलिस के सो नंबर पर कोल करता रहा लेकिन पुलिस नहीं कहुची। घायल अवस्था में दुकानदार ने खुद पुलिस स्टेशन जाकर रिपोर्ट दर्ज करवाई मामला फत्याबाद की मोबाइल मार्किट का है। जहां मुबाइल चार्जर को बदलवाने आए एक ग्रहक ने दुकानदार पर फुर्षियों से हमला कर उसे खायल कर दिया। ये पुरी घटना वहां लगे एक सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई। दुकानदार ने बताया कि बार बार सो नंबर पर कोल करने के बावडूद भी जब पुलिस मोके पर नहीं आई तो उसने घायल वस्था में खुद जाकर रिपोर्ड लिखवाई जबकि पुलिस स्टेशन दुकान से कुछ ही दूरी पर है। अधापाई करके चले गए हैं जी आज दस बंदे आया हैं जी परबात है सुनील है और मनोज है एक उसका बाई है और चार पांस अन्या जी ठीक है जी पूरा अधापाई मार रपीट किया जी पूरा एकदम अग्दम पूरा सो नंबर पे मैंने कॉल भी किया जी तीन चार ऐसका रपार ने सो नंबर से कौल किया है उसके बाद में उटकर सीटी ठाने के अंदर गया हूं भाज सब उसके बाद में सीविल ऊष्टल के अंदर मेरे को खुद को जाना पड़ा है वहां से फिर मैं वाफस जी आगए वाई सब आहरा से पर आपको प्र आपो रिस्ट्र वाले गए थे उन्होंने पूछा जी ठीक है और मैं यहां पर आके बैठ गया जी क्या करूं जी मैं दुकंदार बंदाओं में मेरा काम कर सकता हूं जी सब गुंडा करती क्या आप कल दो बंदे आई हैं जी ठीक है यह देखो हमने चार्जर भी उनको चेंज करके देती है देखो यह मार्किट कि यह कमर के अंदर अगरी जी कितना दूर है कितने बारदात हो सकती में दो सेगेंड का अरूप करने की बात कह रही है तो जगड़ा हो गया तो जगड़े कान पर यह जो वाला जी मोबाइल वाला है यह एडमिटाज ऑस्पिटल में इसके बैनों के दार पर किया जाए बारने वाला भी प्रोसी तो बतार विचार पांच थे आप योग अंकित करके उन गरफतार किया जाए इंडेक्स मेंस के लिए फत्याब बात से जिते अंदर मुगा की रिपोर्ट